हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको simple blouse ki Silai करना बताएंगे। तो जैसे कि इसके cutting का वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, पहले से अपलोड है। तो देखिए, सबसे पहले हम आगे वाले पार्ट की सिलाई कर रहे हैं। तो आगे वाले पार्ट में हमें जो है डॉट्स को स्टिच कर लेना है। देखिए, डॉट्स हम जब स्टिच करेंगे तो पहले पक्का कर लेंगे, तब सिलाई करेंगे। और उसके बाद में जब आप धागा कट करें तो भी आप पक्का कर लें। तो नीचे वाली डॉट हमारी थोड़ी सी मोटी रहेगी, बाकी सारी डॉट्स हमारी पतली रहेंगी सिलाई के एक फुट के मार्जिन से। इसी तरीके से हमें चारों डॉट्स को बना लेना है। तो देखिए, आप देखिए यहाँ पर हमने दोनों प्लेट्स की बना लिया है, दोनों पार्ट्स की प्लेट्स को बना लेना है। उसके बाद में ये हमारा बैक पार्ट है, तो बैक पार्ट में हमें प्लेटें स्टिच कर लेना है। और उसके बाद में यहाँ पर कमर की साइड में हम इस तरीके से फोल्ड करके मशीन चला लेंगे। इसमें हमें तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अब जो है हमें कंधे को जॉइंट करना है। तो देखिए, जिस तरीके से मैंने रखा है आपको इसी तरीके से रख लेना है। और गले की पाइपिंग हम बाद में लगाएंगे। तो यहाँ पर आपको पल उलट पलट के दो बार सिलाई कर लेना है। जब आप धागे को कट करेंगे तो पक्का करके ही कट करें। इसी तरीके से हम दोनों पार्ट्स के शोल्डर को स्टिच कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमने शोल्डर को तो स्टिच कर लिया है और अब हमें आस्तीन को जॉइंट करना है। तो यहाँ पर जो हम छांट रहे हैं ये हमारा आगे वाले पार्ट में रहेगा और जो हमने जॉइंट लगाया है वो हमारा बैक पार्ट में रहेगा। पीछे की साइड में हमारा जॉइंट आना चाहिए। आप जब भी स्टिच करें तो आपको ये ध्यान देना होगा। और जब हम सिलाई करते हैं तो आस्तीन को हमें देख लेना है कि उल्टी तरफ से हम आस्तीन को रखेंगे। शोल्डर सीधी साइड से होगा लेकिन आस्तीन हमारी उल्टी की साइड से। जब हम पलटेंगे तो सीधी साइड हमारी ऊपर हो जाएगी। और अब यहाँ पर देखिए मैंने सेंटर पॉइंट से स्टिच किया है बाजू को। तो सेंटर पॉइंट से अब जो इस तरफ का पार्ट है पलट के अब हम दूसरा वाला पार्ट भी स्टिच कर लेंगे। इस तरीके से स्टिच करने से क्या होता है कि हमारी बाजू में झोल नहीं आता है और परफेक्ट तरीके से बन जाती हैं। हाँ, ये है कि उलटना पलटना पड़ता है, लेकिन इस तरीके से आप परफेक्ट बाजू लगा सकेंगे। जो लोग नए हैं तो इस तरीके से बाजू लगाएं ज़रूर, तो उसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। स्लीव्स में कई बार क्या होता है, एक तरफ कपड़ा ज़्यादा एक तरफ कम हो जाता है। अब यहाँ पर हम कांस पट्टी लगा रहे हैं।
तो काज पट्टी आप हमेशा उल्टी तरफ से लगाएं, बाद में पलट के सीधी तरफ स्टिच कर लें। तो ये आप अपनी सुविधा के अनुसार देख लीजिए कि आपको किस साइड में रखना है, किस साइड में काज पट्टी रखना है, किस पार बटन पट्टी रखना है, ये आप देख लें। क्योंकि अगर इसमें हम बताएंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये देखिए ये हमारा जो इसमें हम कैमरा रहता है तो इसमें हम बताएंगे राइट तरफ, लेकिन इसमें कैमरे के ज़रिए वो लेफ़्ट का ही दिखेगा। सो इसलिए आप अपना देख लीजिए किस तरफ से आपको रखना है, या ब्लाउज़ में आप देख सकते हैं, किसी ब्लाउज़ में देख लीजिए किस तरफ लगाना है, तब आप लगा सकते हैं। लेकिन कांस पट्टी और बटन पट्टी में थोड़ा सा डिफरेंट होता है। बटन पट्टी जो होती है और हाई हुक की पट्टी में अलग होता है, ये इधर का उधर करना होता है बस, बाकी बनाने का तरीका वही है। अब हमें गले में पाइपिंग लगाना है, तो यहाँ पर हम बिल्कुल सिंपल तरीके से पाइपिंग लगाना बताएंगे। देखिए सारी जो हमारी पाइपिंग की पट्टियाँ हैं इनको हमने ज्वाइंट कर लिया है एक एक में। और उसके बाद में जो गोलाई है उस, अब इसमें तो आप एक देखिए दो तरीके से बना सकते हो, या तो आप जो है तुरपाई भी कर सकते हो या फिर पाइपिंग भी बना सकते हो। देखिए तुरपाई तो करना तभी ठीक रहेगा, या फिर आप जैसे लेस लगाने वाले हो तो तुरपाई लगा सकते हो, या फिर पाइपिंग बनाओगे तो गला जो है शोल्डर में फिनिशिंग आ जाती है। अब यहाँ पर हम छोटे छोटे से कट्स कट्स लगा देंगे, उसके बाद में पलटते हुए अच्छे से हम पाइपिंग बना लेंगे। और जो अंदर का कपड़ा है वो हमारा पाइपिंग के अंदर ही रहेगा। जो गले का सिलाई का कपड़ा है वो पाइपिंग के अंदर ही रहना चाहिए, इसलिए हमें दोनों हाथ से अंदर के गले में भी फिनिशिंग देना है और बाहर के गले में भी। भले ही आप थोड़ा स्लो चलाइए मशीन, लेकिन आपको पाइपिंग में ज़रूर फिनिशिंग आनी चाहिए और ब्लाउज़ की फिटिंग अच्छी होनी चाहिए। इन काफ़ी चीज़ों का ध्यान देना होता है एक ब्लाउज़ बनाने के लिए। ये देखिए, और ये जो कपड़ा बचा है इसको हम अंदर तरफ फोल्ड करके ख़त्म कर लेंगे। अब हमको क्या करना है, देखिए साइड फिटिंग का मार्किंग करके स्टिच कर लेना है। तो देखिए आस्तीन जब हम आस्तीन के साइड से स्टिच करेंगे तो जो है हमको यहाँ पर पक्का करके स्टिच करना है। और ये जो हमारा बड़ा पार्ट है इसमें हम तुरपाई करेंगे आगे वाले पार्ट में, क्योंकि ये कटिंग के समय पर हमने एक डेढ़ इंच बढ़ा के कटिंग किया था, तुरपाई के लिए पहले से ले लिया है। बैक पार्ट में हमारा बॉर्डर इसलिए हमने मशीन चला लिया, लेकिन आगे के पार्ट में हमें तुरपाई ही करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर भी हम एक बार हम आस्तीन से स्टार्ट करेंगे, एक बार कमर की तरफ से स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर आपका देखिए जो भी साइज़ है आप उस हिसाब से निशान लगा लीजिए। उसके बाद में अब हम पलट लेंगे। पलटने के बाद में हमें बस तुरपाई करना रह जाएगा। कांस पट्टी में तुरपाई करना है और कमर की साइड में तुरपाई करना है और डोरी भी लगा लेना है और कांच बटन लगाने हैं। फिर हमारा पूरा ब्लाउज़ रेडी हो जाएगा। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए हैं तो प्लीज़ लाइक।